नमिश्कार बच्चियों मैं नेहा सायन नवभारती स्टड़ी सर्किल में आपका एक बार पर हार्दिक स्वागत करती हूँ और व्याकरण की कड़ी को आगे भढ़ाते वे हम वरणों के मेल से होने वाली संधी के विश्य में हम चर्चा कर रहे हैं अभी तो संधी प्रकरण से जुड़ी भी हमारी जो संधी है व्यांजन संधी और स्वर संधी दोना पूरी हो चुकी है उनसे सम्दित कुछ बाते हैं जो मैं आज आप से करना चाहते हूँ उसके बाद में हम विसर्ग संधी के नियों में पर चर्चा करेंगे तो सबसे मेरे हम जानते हैं कि वो महसून बिंदू कौन से है जिनके बारे में बात करना चाहते हूँ बच्चो वर्णो का जो मेल है वर्णो का मेल चार प्रकार से होता है जिनमें सबसे पहरे आता है आदेश दूसरे नमर पर आता है आगम तीस्टे नमबर पे आता है लोग और चौथे नमबर पे आता है प्रकृति भाव अब होते क्या है यह चीज़ बच्चों सबसे मेरे जाले आदेश क्या होता है जब वर्णों के मेर से विकार उत्पन होता है क्या कावा मैंने संदी की जो परिभाशा है कि दो या दो सदिक वर्णों के मेर से उत्पन होने वारा विकार संदी कहलाता है तो वही विकार जो होता है वो विकार क्या कहलाता है आदेश कहलाता है क्या कहलाता है आदेश कहलाता है दूसरा पांट है हमारा आगम तो जब अन्ये वर्ण का आगम होता है और लो जब स्वर का या वर्ण का लोक करता है उस वर्णों का य किया जाता है तो गायब हो जाता है सो canyon क्या जाता है तो एneg तो लोग क्या हो मतने में वह बटन नहीं होता, ना आदेश हो रहा है, ना आगम हो रहा है ना लोग हो रहा है. तो ऐसी इस थिती में वह प्रक्रती भाव कहलाता है. ठीक है? कुछ मैप पुर्गार दे ये थी, अब इसके अलावा हम जो संधी पढ़ रहे हैं, हमने जो वर्णों का मेल पढ़ा वर्णों का मेल कितनी प्रकार से होता है छे प्रकार से होता है कितनी प्रकार से होता है छे प्रकार से जैसे स्वर और स्वर का मेल ठीक है स्वर और व्यंजन का मेल स्वर और व्यंजन का मेल हाँ तो स्वर और स्वर स्वर और व्यंजन इसके अलावा व्यंजन और स्वर व्यंजन और स्वर और व्यंजन और व्यंजन का मेल ये तो हम स्वर संधी और व्यंजन संधी में देख चुके हैं यहां देखिए स्वर और स्वर का मेल होने पर कौन सी संधी होती है स्वर संधी फढ़ चुके हम पर ने स्वर संधी स्वर और व्यंजन या फिर व्यंजन और स्वर दोनों में से किसी यह कि स्थामे पर व्यंजन हो और दोनों और व्यंजन हो तो वहाँ पर कौन सी संधी होती है व्यंजन संधी होती है ठीक है बचो क्या होती है व्यंजन संधी अब इनके अलावा विसर्ग प्लस स्वर और विसर्ग धन व्यंजन विसर्ग धन स्वर और विसर्ग धन व्यंजन ये छे प्रकार से संधी कादी किया जाता है वर्णों था मेर जो होता है 6 प्रकार से होता है जह सवर और स्वर्ण का में व्यंजन और इसके रावा विसर्ग और स्वर्द्व और विसर्ग Duty प्लस वह सथ हे न बिहें विजफंग कंद में इंत इसे कहा जाता है किया कहा जाता है विजफंग के कहाँ जाता है ठीक है? इसका जो ध्वनी उच्चरित होती है, वो ह की होती है, जैसे यदि ः के बाद में आप यदि वितनी लगाते हो, तो बचारण क्या होगा? शुचरण क्या होगा? अच्छा, एक बाद और ख्याइ दीजिए, स्वरों की जंगें कितनी होती है? ग्यारा और व्यांजरों की संगया कितनी होती है तैतिस व्यांजरों की संगया कितनी होती है तो कुल मिलासिर यदि हम इसको ऐसे लगे लिखें विसर्ग प्लस 44 वन 44 वन तो भी यह हमारा सही है तो भी यह हमारा सही है कहने का ताप्रियां यह है कि हमें विसर्ग धन स्वर और विसर्ग धन व्यंजन के बारे में पढ़ना है हमारे जो नियम बनेंगे वो इसी आधर पर बनेंगे और पहले की वीडियो में जो मैंने आपको वर्णों का वर्गी करेंट बताया है सघोश, अघोश उनी वर्णों का प्रयोग हम यहां इसकी नियोगों में करने वाले है कि सघोश वेंजरों के साथ में इसका मेल कैसे होता है और अघोश वर्णों के साथ में इसका मेल कैसे होता है कैसे इसमें परिवर्टन होता है तो आईए पढ़ते हैं और इस प्रक्रेल को आगे बढ़ाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं विसर्ग संदी को पढ़ना विसर्ग संदी का पहला नियम क्या कहता है विसर्ग संदी का पहला नियम कहता है कि यदि स्वर्ग के साथ विसर्ग हो या प्लस अगोश वियंजन हो कौन से वियंजन हो? अगोश वियंजन अब ये अगोश और सगोश क्या होते हैं? ये होते हैं, देखिए अगोश क्या है ये? अगोश और दूसरे होते हैं सगोश दूसरे होते हैं सगोश आ उपसर्ग का मतलब क्या होता है आ उपसर्ग का जो अर्थ है वो नहीं के रूप में काम में लिए जाता है ठीक है नहीं अर्था जिसे टागा नहीं जा सकता ठीक है उसी प्रकार यहां पर आ का अर्थ क्या है नहीं अब यह जो घोश है इस घोश का अर्थ होता है कमपन इस हो क्या कहलाते हैं क्या कहलाते हैं और सवसर्ड का मतलब क्या होता है साथ में या सहिद ठीक है और वही घोशकार्द क्या होता है कमपन और धार जिन वर्णों के उच्छारण में हमारी सवर्ध संत्रियों में कमपन होता है उन वर्णों को क्या कहते हैं सगोश्वर्ण कहते हैं ठीक है अगोश्वर्णों की संख्या होती है 13 और सगोश्वर्णों की संख्या होती है 31 कितनी 31 कैसे अगोश्वर्ण क्या होते हैं पहला और दूसरा प्रतेक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ड ठीक है प्रतेक वर्ग क्या आपको आपने अगर वर्णों का विच्छेत पढ़ा हो वर्णों का क्रम पढ़ा हो या वर्गी करेंट पढ़ा हो तो तो उनमें मैंने व्यंजनों का वर्गी करेंट बहुत अच्छी प्रेका यह पांच वर्ग हैं कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, पवर्ग और तवर्ग और पवर्ग ठीक है यह जो पांच वर्ग है हमारे इन पांच वर्गों में कौन कौन से होते हैं कवर्ग ठीक है चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग और पवर्ग ठीक है यह प्रतेक वर्गों में पांच व्यंजन होते हैं, हमारे पांच वर्ण होते हैं का वर्गों में का, खा, गा, गा और अंगा का, खा, गा और अंगा यानि यह पहला वर्ण, यह दूसरा वर्ण, यह तीसरा वर्ण, यह चोहता वर्ण और यह पांच वर्ण ऊड़िये बाद आपको मेरे बाट समझेये तो हमें क्या करना है प्रतेक वर्ग का पहला दूसरा वर्ड प्लस तीनो श श, श, और स क्या? श, श और स ये तीनों सकार और तीनों शकार और हमारे तो दस याओनि प्रतेक वर्ग का दो दो पचजित दस यानि पांच वर्गे हमारे पांचों वर्गे शुरू के पहले दूसरे वर्ड मिलातर के इनकी संख्या कितनी हो गई? तेरा बाकी के बचे तीन, चार, पांच ठीक है? तीन, चार, पांच यहां क्या बचा हमारा ह? इसके अलावा हमारे चार जो वियंजन मुचेंगे यह र ल और व और सभी स्वर हमारे किसमे गिने जाते हैं हमारे सभी स्वर सघोश वर्ण में गिने जाते हैं गिंति करके देखिए 3, 4, 5, प्रतेक वर्ग के 3, 3, 4, 5, 11, तो 3, 5 ये हो गए, 4 ये हो गए, कितने हो गए, 15 और 4, फिर 1 ये हो, और 11 स्वर, कितने हो गए, 15, 4, 19, 19, 21, 20, 21, 31, 31, तो हमारे सघोष वर्णों की संख्या कितनी हुई तो 13 और 31 कितने एंहें हमारे 44 हमारी यहां पर हिनका टोटो कितना आ रहा था 13 और 31 चंवालिस और व्यंजेलों की वर्णों की संख्या हिंध्र वर्ण मालमय, कितनी है 24 आई आपको बात समझ में चलिए आगे पड़ते हैं और देखते हैं Mr. Sug exercises का पहला नियम देखे ये बात तो त्य है कि हम जब YouTube का प्रयोंग करते हैं तो उसे थम स्वरों के साथ ये प्रयोंग हो लेते हैं आपको बताएं थिय आयोग वाह क्या होते हैं ऐयोग वाह ये तीन शब्दों से मिलकर बना रहे हैं इसमें तीन टुकडे होंगे औ, योग और वहाँ औ यानि नहीं योग यानि जुड़कर वहाँ यानि वहन यानि जो किसी के भी साथ नहीं जुड़कर के या व्यंजरों के साथ में जिनका जोड नहीं होता उन्हें कहते हैं अयोग वहाँ खिंदी में इनकी संधिया कितनी है दो एक तो अनुनासिक और एक विसर्ग अर्था अयोग वहाँ का जो प्रियोग किया जाता है वो सदेव स्वरों के साथ में किया जाता है तो जब भी हम विसर्ग संदी का नियम पढ़ेंगे हम विसर्ग संदी जब भी करेंगे तो पदांत में स्वर्ग के बाद में ही विसर्ग आएगा इस बाद को गाठ बांद दीजे कि हमारा जो पहला पद होता है इस पहले पद के लास वे विसर्ग से पहले क्या आएगा स्वर ही आएगा अंतिम पद का जो अंतिम वर्ण होगा वो हमेशा स्वर ही होगा चलिया आगे पढ़ते हैं हम नियम नमबर एक पढ़ते हैं हम विसर्ग संदी का विसर्ग संदी का पहला नियम ये कहता है कि यदि स् अगोश्वर्ण में से च, अगोश्वर्ण जो है हमारी कौन-कौन से, क, ख, च, छ, ट, ठ, त, ठ, कित्य होगे, त, ठ, प, फ, श, श, और, गिंते के रहेंगे कितनी एक बार, एक, दो, तीन, च, पांच, छ, स, आठ, नो, देस, ग्यारा, बारा, तेरा, कितने हैं, तेरा, तो पहला नियम जो है हमारा, या यह मानिए कि अगोश्वर्णों से संब्धि, जो नियम है हमारा, उनके हम चड़जा करने जा रहे हैं, तो इ यदि च, छ, या श, हो, यदि विसर्ग, स्वर्ग से पेले क्या हो हमारा, स्वर्ग के विना, इनका प्योग नहीं किया जा सकता, तो जब स्वर्ग और विसर्ग के बाद में च, छ, और श, हो, तालव ये श, हो, तो हमारा जो विसर्ग है, ये विसर्ग तालव ये श, में परिवर्तित हो जाता है क्या कहा मैंने चौर चौर क्या है तालव्य वेंजन है तालू के मार्दन से जम इनका उचारण किया जाता है तो इनका उचारण करते से हमारी जो जीवा है वो तालू को छूती है इसलिए क्या कहा जाता है तो इसलिए यह जो विसर्ग है यदि स्वर और विसर्ग के बाद में 4-6 शय में से कोई एक वर्ण आता है तो हमारा विसर्ग जो है किसमें परिवर्थित हो जाता है तालविय शय में परिवर्थित हो जाता है आईए इसके कुछ धारण देखते हैं जैसे नि धन शुल्ग नि धन शुल्ग आप हमारा यहां क्या आया तालविशा तालविशा आया तो इस विसर्द को किसमें परिवर्थिक करेंगे तालविश में तो हमारा जो शब्द बनेगा वो क्या बनेगा निशुल्ग निशुल्ग क्या बनेगा निशुल्ग इसकी अलावा भी बहुत सारे उधारणे हमारे आये देखते हैं उधारणों को भी जैसे अंतष चक्षू मनश चेतना अंतः धन चक्षू तो यहां पर तालवे बन आया हमारा चाया इस तालवे बन को यदि तालवे बन यहां है तो हमें क्या करना है यहां इस विसर्ग को तालवे श में परिवर्टित करना है तो हमारा शब्द क्या बनेगा अंतष चक्षू क्या बना? अंतश चक्षू मनह धन चेतना मनह धन चेतना तो हमारा शब्द क्या बनेगा? मनश चेतना मनश चेतना इसकी आवा? मनह धन चिकित्स मनाः धन चिप्चर तो मनाः धन चिप्चर क्या बनेगा मनश चिप्चर मनश चिप्चर मोस्ट इंपर्टेंट वॉर्ड है ये क्योंकि बहुत सारे प्रत्यों की परिक्षावों में पूछा गया यह मरश चिकित्सा शब ठीक है इसके अलावाग बहुत सारे शब्दे हैं हमारे जैसे नीही धन चय तो नीही धन चय इसको हटा देती हूँ आपको एक्जांबल बता देती हूँ जैसे नीह धन चय ना अगर सफ्धूं शांद है क्यों है यहां की तालवी गंड़ा है तो हमारा शब्द क्या हो गया है हमारा शब्दिया क्या हो गया निश्चेतना इसके अलावा दुहुधन शासन क्या हो गया यहाँ पर तालवेश है और हमारे पास विसर्ग दिया हुगा इस वरके बाद में तो इसके हो जाएगा विसर्ग का तालवेश हो जाएगा दुष्शासन क्या हुआ दुष्शासन इसके लावावर देखिए दू धन चंता क्या हुआ दुष्चिंता क्या हुआ दुष्चिंता इसके लावा नी धन चल क्या हुआ निश्छल क्या हुआ निश्छल और था च च और श यानि विसर्ग के बाद में च ज श श में से कोई वर्ण यदि आता है तो विसर्गी के इस थान पर हमें क्या करना है तालावे श करना है ठीक है तो ये थे हमारे उधारण आगे बढ़ते हैं हम अगले नियम की और अगला नियम क्या कहता है हमारा अगला नियम ये कहता है कि यदि स्वर्ग तो है और विसर्गी भी है हमारा इनके बाद में यदि त थ या मुर्धन्य श में से कोई वर्ण आता है क्या बोला मैंने ट, थ या मुर्धन्य श में से कोई वर्ण आता है तो हमारा ये जो विसर्ग है ये मुर्धन्य श में परिवर्णते हो जाता है यदि विसर्ग से पहले स्वर है और विसर्ग के बाद में यदि था या फिर मुर्धन्य शर में कोई एक मर्ण आता है तो हमारा सफार्ट्ध दो मुर्धन्य शर में परिवर्टित हो जाता है। हमारा विसर्ग आया विसर्ग से पहले हमें स्वर मिल गया और पीछे क्यायट थ तो हमारा जो विसर्ग है वो किसमा परिवर्टित होगा शय में कौन से शय में मुर्धनी शय में क्योंकि यहां आधा मुर्धनी शय है इसलिए हम इसे आधा लिखेंगे और पीछे का वर्ण ऐ ऐसे के पीछी गाशाधम ऐसे के ऐसे लिख देंगे इसके लावा देखिए कि दनु धन टंकार कि बहुत ज्यादा परिक्षाओं में पूछा गया प्रेश्ण है धनु धन टंकार इसका संधी का होता है धनुष टंकार क्यों हाँ? क्योंकि यहाँ पर टवर्ण है मुर्धनिय टव है और आगे हमारा विसर्ग है स्वर्ग के बाद में तो हमारा विसर्ग जो है किसमें परिवर्थित हो गया वो मुर्धनिय शाम में परिवर्थित हो गया ठीके आगे देखिए आगे है चतुहू धन चतुहू धन शश्ठी इसका क्या होगा चतुष शष्ठी तो ये थे हमाने नियम नंबर दो पहले हमने किसके बारे में देखा चर्च और शष्ष के बारे में यह मुर्धनिय शह क्यों बोला हमने क्योंकि टव और ठव का उचारण से क्या होता है, मुर्धा ही होता है, जब उनका उचारण करते हैं, जब हम टव और का उचारण करते हैं, तो हमारी जीवा जो है, वह हमारे मुख के उपर वाला जो कठोर वाला हिस्सा होता है, जिसे ता और हम और उसको करने की कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं कि जितने हम उधारन करेंगे, उतनी ही हमारी संधी अच्छी होईगी, उतनी ही हम शुद्ध लिख सकेंगे, जैसे देखिए, यहां द्री धन्टा है, क्या है? द्री धन्टा, धामे दी की मातला लगी, द्री हो गया और पीछे क्या है तावर्ण, यानि अघोष वेंगन है, अघोष वर्ण है, पहला वर्ण है, तो हमें क्या करना है, इस विसर्ग को किसमे परिवर्टित करना है, मुर्धनी है, शा में, तो यह हमारा क्या हो गया? द्रिष्ट, क्या हो गया? द्रिष्ट, आगे देखिए, हो गया दुष्ट क्या हो गया दूष्टक मृट कौकि यह विजःजन संधी और विशार्ग संधी का फिनीज मेरा का मते सब्सक्राइब लीच़ा का इस ड्यज़न संधी दोनों सर्षा जाता है विजन प्रेशन संदी देखते हैं युद्æ धन इस्तिराता युद् democracy का अधर को स्षा स्वर्णत परिवर्णता है मुर्धन इश्ढ परिवर्णत हो जाता है अधर है ने नियम-asta using तो किसे पहला नियम हमने पढ़ा स्वर और विसर्ख है ताला विश्र में परिवर्टित हो हो जाता है आगे हम देखते हैं अगया हमारा बचा तो अब क्या है हमारा यदी त और त और त और त और त स और था स्वल से स्वल के बाद उसल के बाद में यदी दंतिय वर्ण त त और दंतिय स आता है क्या कहा मैंने यदी स्वर और विसर्ग के बाद में दंतिय त ठ और संतिय स आता है तो हमारा विसर्ग जो है ये दंतिय स में परिवर्टित हो जाता है कैसे उधारण है हमारा नमा धंतिय अच्छा इवादार बताईए मुझे हमने अर्भितर्जुद नियम पढ़े इन नियम में आदेश हो रहा है आगम हो रहा है लोप हो रहा है या फिर प्रकृति भाव हो रहा है बताईए जली से क्या हो रहा है हां बताईए बताईए अंतः धन तर अर्य यहां आदेश हो रहा है क्यों क्यों कि यहां विकार उत्पन हो रहा है विकार से यहां पर हमें क्या मिल रहा है एक नई चीज मिल रही है परिवर्शन मिल रहा है ठीक है विसर्द के इस तान पर क्या रहा है हमारा नया वर्ड हमें म विसर्ग के सानवर क्या लेना है दंतिय सा आधा ठीक है और ते शब्द क्या बना नमस्ते शब्द क्या बना नमस्ते अंतह धंतल अंतह धंतल तो विसर्ग का क्या प्रणना है हमें दंतिय सा क्यों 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 कि यहां क्या है त तो क्या हो गया अंतस तल क्या हो गया अंतस त दू धन साहस दू धन साहस तो क्या हो गया दूस साहस क्यों हुआ कि यहां क्या आ रहा है हमारा दंतियसा और दंतियसा से पहले क्या है स्वर और विसर तो हमारा दंतियसा जो है उससे पहले जो हमारा विसर है वो किसमें परिवर्टे हो जाएगा दंतियसा में परिवर्टे हो हो जाएगा कुछ और उधारण देखते हैं हम इसके जैसे निही धन स्वार्थ निही धन संदेह निही धन संदेह क्या होगा क्युक्कि हमारा विसर्ग भी किसमें परिवर्टित हो जाएगा दूसरा हमारा विसर्ग ने दन्ते संदेह के स्थाAR के ले लिया क्या बन गया, प्लिश स्वार, आगे देखिए नी धन संदे, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, विसर्द के इस थान पर हमने धन्तिय से लगाया और पीछे का शब हमने ऐसे कैसे लिख दिया, क्या हो गया, निस संदे, क्या हुआ, निस संदे, बहुत इंपोर्टन चब्दे, निही धन संतान, निस संतान, निही धन संकोच, निस संकोच, निही धन संकोच, निस संकोच, यहाँ तक बात समझ मैं आपके, चलिए, आगे बढ़ते हैं, नियम नमबर अगला, अग्यान यह हम यह कहता है हमारा अभी तक हमने किस के बारे में पढ़ा शो के बारे में पढ़ लिया ठा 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 पढ़ लिया शो पढ़ लिया शो पढ़ लिया श क्या कहा मैंने अ और आ के अलावा के अतिरिक्त यहां अलावा लिपीजिए अलावा कोई अन्यस्वर हो कोई अन्यस्वर और विसल के बाद में और इसके बाद में क्ख या प और व में से कोई वर्ण आ जाता है यदि आ आ के अलावा के अन्यस्वर और इसके बाद में यदि क्ख प में से कोई वर्ण है तो हमारा विसर्ग जो है, ये विसर्ग मुर्धनयेश्या में परिवर्तित हो जाता है कैसे? उधारणिया हमने आवी धनकार नी धन फन दुहू धन कर्म ठीक है तो अब हमें क्या करना है यह रेखिए हमार पस क्या है हम क्या और या आमें सो कोई स्वर है नहीं यहां क्या है छोटी छोटी के बाद क्या है विसर्ड और उसके बाद क्या है कवर्ड उसके बाद क्या है कवर्ड तो हमें क्या करना है इस विसर्ड को हमें मुर्धने श्रमे परिवर्टे करना है तो हमारा शब्द क्या बना आविशकार क्या बना हमारा शब्द आविशकार हमारा शब्द बना आविशकार आगे देखिए हमारे पास यहां क्या है फ यहां क्या है फवर्ड और इससे पहले क्या हमारे पास छोटी की मात्रा और विसर्ग तो अब हमें क्या करना है, इस विसर्द को हमें किसमें परिवर्टिक करना है, मुढधनिया शेय में, तो क्या होगा हमारा शेब्द निश्वल, क्या हुआ निश्वल, कुछ उदारण और देखते हैं इस क्या हम, जैसे, जैसे हमने लिखा, निही धन कंटक, क्या लिखा हमने, निही धन कंटक, क्या लिखा, निही धन कंटक है, इसमें हमने क्या मिल गया है, यहां क्या है, विसर्द गौर्वर्वान साथ छोटी ही, तो यह क्या हो जाएगा, हमने विसर्द के लिखे क्या लगाया, मुर्धनिश्य, बाकी का क्या हमने ऐसे कैसे लिख दिया, तो यह क्या बना हमारा निश्व कंटक, फिरे दू के बाद में, विसर्द्यर्था निष्व किया और फेर कर, क्या हुआ दुषकर, निधनकाम, निष्काम, फिरे लिए इसके अफार देखें आप, निही धन प्राण क्या हुआ निश्प्राण क्या हुआ हमारा शब्द निश्प्राण और देखिए दुभु धन परिणाम क्या है दुभु धन परिणाम तो हमारा उभरण क्या बनाए दुश परिणाम क्या बना दुश परिणाम कॉंसा था हमारा चो था पहला किया था चछा और शयो का फिर आया हमारा तठा और मुर्धनी शयो का फिर आया तठा और धंते से और अब हम क्या पढ़ रहे है यदि अ आ के अलागा कोई अन्यसवर हो और इसकी बाल में का-खा-पा-पा में से कोई word हो तो हमारा विसर्थ के ज़ए हो मुड़निये شय बे परिवर्थ हो जाता है आगे बाद हम अच本ter' आगे देखिए스 निया म नमर 5 ये निया मो नमर 5 हमारा क्या हमाले क्या कहता है कि दें देखे में कमा अश्बतु आप लोग्र फ्यालिक सकते हैं नियोत क्रूंप के विजुक्षार हया है अब हम अ को हमने छोड़ दिया तो अ क्या करेंगे तो देखिये हम अ क्या करें दिए? यदि अ के बाद क्या हो मिनद हो और इसके बाद में क ख प और प में से कोई एक वर्ण हो तो वहाँ प्रकरती भाव की संदी होती है अर्था उसमें विसर्द में कोई परिवर्तन नहीं होता है कैसे नहीं होता है देखिए प्रातः धनकाद इन शब्दों के अगर आप संदी करते हैं तो उसको कैसे लिखते हैं इसे हम बिना किसी परिवर्तन के विसर्द के साथ लिखते हैं किस्पध के साथ लिखते हैं इसे अलावा अंतह अंतह स्थ हैं ऐसीह नो इसम ए क्विस्दी के ऊपर शेर्यर में इन्की है थिक्वड़? करावा आप जो लिखते हैं क्या लिखते हैं हम बहुत बहुत-बहूत इंपोर्टेंट है मनाः धन विज्यान इसे कई बार मलो विज्यान की संह्या दी जाती है जो की गलत है इसे हम मना विज्यान ही लिखते हैं इसमें koई की संधी नहीं होती है यह प्रकटी भाव की संधी होती है कोई परिवर्तन नहीं होता है इसके रावा देखिये है अधह धन पतन है अधह धन पतन तो हमारा संधी क्या होगी अधह पतन ही होगी, इसे आप अधो पतन लिखते हैं, वो भी गलत है, क्यों हुआ ये, क्योंकि अ और आस्वर की बार भी हमारा मिसर्ग है, प्लस कख़़़़़ पर्फोर में से कोई एक वर्ण है, तो हमारा क्या हो गया ये? क्या हो गया, कोई परिवर्तन नहीं हुआ, ठीक है, क्या, यहाँ पे अ, यहाँ पे प, ठीक है, इसे आप मनह कामना कर लिजी एक बार, मनो कामना शब्द जो होता है, वो अशिद्द होता है, ठीक है? तो यहाँ पर क्या है A, और A, और पीछे क्या है विसल, उसके बाद में हमारे कवर्ण, अपवर्ण आ रहें, तो यदि कवर्ण, खवर्ण, पवर्ण, उसे कोई आता है, तो क्या हुता है हमारा फ्रकृति भाव के संद्धी होती है विस्टरóc में किसी प्रकार को कोई परीवर्तन नहीं किया जाता है कुछ और हुजारन देखते हम जैसे रजह धनकन रजह धनकन का क्या होगा हम ऐसी कैसे लिखेंगे विस्टरभ को इसमें कोई परिवर्तल नहीं होगा रजह कर पिर देखें वयाह धन करम तो इसे भी हम ऐसे कैसे लिखेंगे वयाह धन करम का वयाह करम पयाह धन पान तो ये क्या हो गया पयाह पान क्या हो गया पयाह पान आप इसको ऐसे कर देते हैं तो यह गलत होगा ठीक है इसके पर शीरो रिखा नहीं आईगी और तपह धनपूत तपह पूत यह हमने पढ़े यदि विसर्ग के साथ में अगोश व्यंजनों का अगोश वरणों का मेल होता है तो हमें क्या प्राप्त होता है कैसे हम उनके विसर्ग में परिवर्तन करते हैं यह हमने पढ़ा पांच नियमों के माध्यम से तो कैसे लगा आपको वीडियो जरूर कमेंट करके बताईएगा चैनल को सब्सक्राइब आप नहीं किया है अब तक तो हमाने नव भारती स्टेडी पॉइंट को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा फिर मिलेंगे आप से विसर्ग संधी में स्वरों के साथ अर्धात स्वर और विसर्गी के साथ सघोश्वर्णों के मेल के साथ तब तक के लिए धन्यवाद